नागालेंड के मुख्यमंत्री नेफ्यू रियो ने नागालेंड के अलावा असम, अरुनाचल पदेश और मनीपूर में रहने वाले प्रतेक नागा को समान विशे सदिकार और सुरक्षा पतान करने के लिए नागा समझोते की आउशक्ता पर बल दिया है। बुद्वार यानी 16 फरवरी को मनीपूर के सेनापती में एक चुनाबी सभा को संबोरीत करते हुए नागालेंड के मुख्यमंत्री ने कहा कि नागा अंदोलन पूरी तरीके से विफल नहीं है और फिलहाल इस आंदोलन को आनशिक सफलता मिली है। नागालेंड के मुख्यमंत्री नागे कहा हमें ये नहीं कहना चाहिए कि नागा अंदोलन पूरी तरीके से विफल रही है। केंद सरकार के साथ मेरी चर्चा से मैं ये कह सकता हूँ कि अगर हम अब सामोहिक और एकजुट होकर समझोता कर सकते हैं तो हमारे युवाव के ल कोई राजी नहीं है जहां नागालेंड राज की तरह इतने विशे सदीकार और सुरक्षा दी गई हो। नागालेंड के मुख्यमंत्री ने कहा कि नागा ना केवल नागालेंड में हैं बलकि वे आसम अरुनाचल प्रदेश और मनीपूर में भी हैं नागालेंड के मुख्य मंत्री नेफ्य रियो ने कहा कि पिछले साल दिसंबर के महिने में नागलेंग्ड में आसम राइफल्स द्वारा सेना के विशेज बलो द्वार ओटिंग में तेरह और मॉन में एक अन्य विक्ति की हत्या को आम्ड फोर्से स्पेशल पावर एक्ट अधिनियम के कारण की गई गल्ती करार दिया गया है when settlement come there will be a multiple opportunities and privileges will come and recognitions of our history and over issue is a big thing and even at this present there is no there are most states in the country who are so much privileged and protected like Nagaland state. But Nagas are not only Nagaland, Nagas are in Manipur state, in Arunachal state, in Nagaland, in Assam. And that privilege, protection should be extended to बहSet पता बनागा अ virus, वे लोड़ कापड़ कर अप्री फिर व बान्या मेर, विल्भ एtoi कुल भी भुब बनार और प्री अषब SSK जा फियर कार झानाश दीर फ्रू एलग्यति अलग्या और झान आपकेंडिया कषूता शलग्रॉड नग्या कि अंयर अवर्ण करेंड़िव और टत्रॉट और ट्रॉड लिग्ण nuclear पूमिया जिए नेग्या टीखूता रोंडे सिर्वारी जए अवर्स दॉड्यूत अरून पर चुड़र क्या जए आया non-violence. And the people will have we will negotiate and our course will become more relevant and more important. You are aware about the often incident on fifth December 2021 in modern district because of the armed forces special power act as far the army operation mistakenly killed 14 innocents a tragic incident and injured so many people but the mistake of killing at OT after the workers coming from the mining you think about this whole story? whatever you are in the comment box and share your story with us and for the news of these stories watch the East news like our Facebook, YouTube, Instagram page share and subscribe so much for you all thanks for watching please subscribe and hit the bell icon you